नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Acharya jagendra Mishra दैनिक राशिफल। उससे पहले बात करते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। 8 मई 2020 शुक्रवार का दिन है। ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि है। नक्षत्र है विशाखा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बज के बयालीस मिनट से लेके बारह बज के इकतीस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, कोई भी कार्य, कोई भी अगर आप नए कार्य की शुरुआत करते हैं तो इस अभिजीत मुहूर्त में करिए, क्योंकि भगवान स्वयं जब अनंत भगवान जन्म लेते हैं, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी और लीलावतारी भगवान श्री कृष्ण, तो इस अभिजीत मुहूर्त में ही जन्म लेते हैं। इसलिए अगर हम इसे देखें तो ये बहुत ही शुभ मुहूर्त कहलाता है। कोई भी कार्य आपका असफल नहीं होगा अगर आप इस मुहूर्त में करेंगे। दोस्तों, अशुभ समय की बात करें तो तीन बजकर छियालीस मिनट से लेकर पाँच बजकर उनचास मिनट तक का अशुभ समय रहेगा। इस अशुभ समय में किसी भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत बिल्कुल ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के गुड लक की। जैसे मान लीजिए आपके यानी कि कुंडली में शुक्र ग्रह कमज़ोर है और शुक्र ग्रह का कमज़ोर होने के कारण आपके यानी कि जीवन में बहुत सारी समस्याएं आती हैं। जैसे मान लीजिए आपको वाहन का सुख नहीं मिलता, वाहन आप खरीदना चाहते हैं लेकिन खरीद नहीं पाते हैं, वैवाहिक जीवन आपका सुखी नहीं रहता। तो इन तमाम चीज़ों से छुटकारा पाने के लिए अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में सुख संपदा बनी रहे, वैवाहिक जीवन शानदार रहे, वाहन की यानी खरीदारी आप कर लें और आपके घर में वाहन का सुख सुविधा हो जाए, तो ऐसे में शुक्र को मजबूत करिए। उपाय क्या करेंगे, शुक्रवार के दिन खीर बना के आप यानी कि भोलेनाथ को ज़रूर चढ़ाएं शिवलिंग पर खीर बना के। और खीर अगर उसी में से जैसे आप जब घर में बनाते हैं तो इसके भगवान शंकर जी को चढ़ाने के बाद किसी ब्राह्मण या 8 वर्ष की कन्या तक को आप खिला सकते हैं। ऐसा करने से आपके शुक्रदेव मजबूत होंगे। अगर मान लीजिए बहुत ज़्यादा शुक्रदेव कमज़ोर हैं आपकी कुंडली में, तो आप शुक्रदेव के मंत्र का जाप भी कर सकते हैं। ओम सुम शुक्राय नमः। रोज़ सवेरे स्नान करने के बाद ये 108 बार करें, यानी आपको ये करना ही है नित्य, तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। यानी कि सारी चीज़ें आपको पॉजिटिव मिलेंगी और शुक्र मजबूत होगा। और जब शुक्र मजबूत होगा तो आपको बहुत सुख सुविधाओं की बढ़ोतरी देंगे। वाहन सुख, धन सुख और वैवाहिक जीवन में सुख ही हो यानी बढ़ोतरी होगी। अब बात करते हैं आज के दैनिक राशिफल की, तो ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। आज हम बात करेंगे कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, आज आपके साथ हमने कहा ये होकर रहेगा, जैसे दुर्घटना से सावधान रहना, वाहन चलाते समय सावधान रहें। आज व्यापार में आपके यानी कि हो सकता है चाहे साझेदार से कर रहे हैं, पार्टनरशिप में कर रहे हैं, तो कहा सुनी हो जाए, इसलिए एक दूसरे को यहाँ पर समझने की कोशिश करिए, नहीं तो विवाद बढ़ सकता है। करियर जॉब की बात करें तो यहाँ पर आप अपने बॉस और अपने यानी कि जो काम कर रहे हैं ऑफिशियली उनसे थोड़ा सा तनाव हो सकता है, इसलिए आज आपको बचना होगा।
यहाँ पर अगर हम स्टूडेंट की बात करें तो शानदार रहने वाला है, कोई गुड यानी अच्छी खबर आपको मिल सकती है, इसलिए आज आपको ध्यान देना है, बस अपने पढ़ाई पे फोकस करना है। थोड़ा सा मानसिक टेंशन हो सकता है, लेकिन फिर भी आपको इस समय गायत्री मंत्र का जाप करें, आपको बेहतर लाभ होगा। वैसे आप भगवान कृष्ण का भी अगर ध्यान करें तो आपको बहुत राहत मिलेगा। और दोस्तों बिजनेसमैन की बात करें तो यहाँ पर धन लाभ हो रहा है, आर्थिक स्थिति के मामले में बहुत मजबूत हो रहे हैं और कोई खास दिक्कत नहीं होगी, लेकिन फिर भी आप स्वयं अकेले में करते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। पार्टनरशिप में तो हमने पहले का तनाव हो सकता है। अगर आप खुद का पार्टनर करते हैं व्यवसाय तो बेहतर आपके लिए रहेगा। आप खुद अपने हाथों से हैंडल करिए, चाहे पैसे के लेन देन से हो या व्यापार, तो आपके लिए बेहतर रहेगा। किसी पर भरोसा आज ना रखें क्योंकि कोई भी आपका करीबी आपको धोखा दे सकता है। अब बात करते हैं अगर हम आपके लव लाइफ की, तो लव लाइफ बेहतर रहने वाला है। एक दूसरे को आप समझने की कोशिश करेंगे और कोई गिफ्ट भी दे सकते हैं। काफ़ी दिनों के बाद मुलाकात हो सकती है। वैवाहिक जीवन आपके लिए बेहतर रहेगा। पारिवारिक वजहों से थोड़ी सा विवाद हो सकता है, आपके घर में हो सकता है, आपके माँ या आपके पिता या भाइयों की वजह से आपके वैवाहिक जीवन में असर पड़ सकता है। वैसे कुल मिला के आपके लिए बेहतर है, धन आ रहे हैं, बस आप अपने सीनियर में जॉब जब यहाँ कर रहे हैं उनका सम्मान करें। तो कुल मिला के यहाँ पर आपके लिए बढ़िया है, पढ़ाई में फोकस कर रहे हैं, लव लाइफ भी आपकी बेहतर है, बस प्रेम संबंधों में इस समय सुधार हो रहा है। बस आप किसी को कर्जा यानी बिल्कुल लेन देन ना करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा, नहीं तो आज ये आपके साथ समस्याएं हो सकती है। जीवन साथी को समझने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। यानी यहाँ पर कन्या राशि वालों आपका शुभ रंग है आज यहाँ पर हरा और भाग्य साथ निभा रहा है आपका 78% यानी 78%। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।